Hello students, welcome to KAUR CLASSES. Students, मैं आज लेकर आई हूँ सी एच ई फोर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, कुछ रिवीजन क्वेश्चंस। वीडियो शुरू करने से पहले मैं एक बार आपको बता दूँ कि आप हमारे चैनल पे uh, जो प्लेलिस्ट बना हुआ है बीएससी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस का, उस प्ले प्लेलिस्ट में अगर आप विजिट करोगे तो वहाँ पे आपको important question regarding C H E zero four आपको मिल जाएगा। जो बाकी सारी वो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन के रिगार्डिंग वीडियोस हैं वो सारे इक्वली इंपॉर्टेंट है। ऐसा नहीं है कि वो अगर पहले से बनी हुई है तो अभी वो इम्पोर्टेंट नहीं है। जितने भी वीडियोस हैं उसमें ऐड किए गए हैं क्वेश्चंस, जैसे जैसे क्वेश्चन नए आते हैं या उसके अलावा क्या हो सकते हैं वो ऐड किए गए हैं, लेकिन सारी वीडियोस इक्वली इंपॉर्टेंट है। आज जो हम वीडियो अपलोड करेंगे उसके साथ मिला के सारी वीडियोस इक्वली इंपॉर्टेंट हैं। I suggest you all students कि आप सारी वीडियोस देखें ताकि कोई भी क्वेश्चन छूट ना जाए। ऐसा नहीं है कि जो आज की वीडियो में हम अपलोड करेंगे उसके अलावा और कोई क्वेश्चन इंपॉर्टेंट नहीं है। इसमें सिर्फ वो क्वेश्चन ज़्यादा डाले गए हैं जो शायद पिछली वीडियो में कोई क्वेश्चन ना हो। तो ऐसा भी हो सकता है कि काफ़ी कुछ क्वेश्चंस मैच करते हों पिछली वीडियो के साथ, क्योंकि वो क्वेश्चन बार-बार आते हैं क्वेश्चन पेपर में, इसीलिए आपको जो क्वेश्चन हम यहाँ पे लिख रहे हैं वो रिपीट हो सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूँ कि सारी वीडियोस ज़रूर देखें, ऐसा नहीं है कि सिर्फ आज की वीडियो क्योंकि लेटेस्ट है तो वही देखें। तो फिर स्टूडेंट्स बोलते हैं कि आपके, आपने जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बताए थे उसके अलावा भी बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आए हैं, तो वो बहुत सारे क्वेश्चन कहाँ से मिलेंगे आपको? बाकी जो पिछली वीडियोस हैं ना उनमें से आपको वो क्वेश्चंस मिल जाएँगे। तो अगर सारी वीडियोस को आप कंपाइल करोगे तो पूरा एक सिलेबस का आ, काफ़ी सफिशिएंट, मोर देन सफिशिएंट होगा आपके लिए वो सी एच ई फोर के लिए तैयारी करने के लिए। तो आपका भी टाइम हम ज़्यादा कंज्यूम नहीं करेंगे। तो क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। ली चैटलियर प्रिंसिपल फर्स्ट है, इसकी स्टेटमेंट है जो आपको आनी चाहिए। इसकी ज़्यादातर स्टेटमेंट आती है उसके रिगार्डिंग न्यूमेरिकल्स का कई बार आ जाता है। तो उसके बाद है अमलगम इलेक्ट्रोड क्या होता है उसके बारे में। अमलगम इलेक्ट्रोड की एक सिंपली एक रिएक्शन भी आ सकती है, जनरल रिएक्शन। ज़्यादातर डेफिनेशन नहीं आती है, अगर आएगी तो एक जनरल रिएक्शन इस तरह से आएगी। मोलैरिटी क्या होती है, ज़्यादातर क्वेश्चंस में मोलैरिटी आता है और उसका यूनिट पूछा जाता है। तो मोलैरिटी क्या होता है विद डेफिनेशन जरूर लिखें और विद फॉर्मूला। रॉल्स लॉ जनरली आ जाता है तो आप रॉल्स लॉ एक बार जरूर कर लीजिएगा। Next is what are the characteristics of ideal solution. तो वो क्या होता है कि वो रॉल्स लॉ को ओबे करता है, उसमें चेंज ऑफ हीट नहीं होता है, चेंज ऑफ वॉल्यूम नहीं होता, मतलब मिक्सिंग ऑफ वॉल्यूम। तो इसके बाद मैं आपको बता दूँ next is degree of freedoms क्या होता है, very very important. I think मैंने पिछली वीडियो में भी यहाँ पे लिखा होगा, ये रिपीट हुआ क्वेश्चन हो सकता है।
इसके बाद है phase diagram of water. Phase diagram तीन मार्क्स में आ सकता है, चार मार्क्स में आ सकता है, लेकिन I think तीन में आएगा अगर आएगा तो। यूनिट थर्टीन में page number sixty eight, sixty nine पे आपको मिल जाएगा, इसलिए मैंने यहाँ पे बता दिया ताकि अगर मैं वो भी आंसर यहाँ पे लिखती तो I think video अभी अपलोड ना हो पाती। Next question is role of semi permeable membrane. उसका रोल क्या होता है कि उसमें सिर्फ passage of only solvent particles, not solute particles, for example plant cells, some cells of animals. Next is what are the factors in which the partition coefficient depends, that is nature of solute <clears throat> and nature of the solvent and temperature. Next question is state of the system, वो क्या होता है विद एग्जाम्पल। तो ये पूरी डेफिनेशन एक बार आप कर लीजिएगा। स्टेट क्या हो, state of the system, extensive and, uh, intensive and extensive, uh, properties क्या होती हैं, वो मैंने यहाँ पे नहीं लिखा है, वो इंपॉर्टेंट है। वो क्वेश्चन आपको प्ले, प्लेलिस्ट में जो मैंने बाकी वीडियोस अभी आपको बताया था वीडियो के स्टार्टिंग में, वहाँ पे आपको मिल जाएगा इजीली। इसके बाद next question is, uh, zeroth law. Uh, तो मैं आपको बता दूँ zero law first second third तीनों की आपको स्टेटमेंट आनी चाहिए जितनी भी हैं। आइसोथर्मल प्रोसेस क्या होता है, एडियाबैटिक क्या होता है, आइसोकोरिक क्या होता है, आइसोबारिक क्या होता है, ये सारी आनी चाहिए आपको डेफिनेशंस। इसके अलावा फर्स्ट लॉ यहाँ पे देखिए मैंने बताया था फर्स्ट लॉ आ गया है। अब इसके बाद जूल थॉम्सन इफेक्ट क्या होता है, इंपॉर्टेंट है, डेफिनेशन कर लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद, uh, next is, uh, Hess law. Hess law क्या होता है, आइसोथर्मल प्रोसेस क्या होता है, ये तो मैंने कर दिया। uh, हेस लॉ क्या होता है, इसकी डेफिनेशन मतलब कि स्टेटमेंट। कार्नोट साइकिल इंपॉर्टेंट है, इसकी, uh, अगर मैथमेटिकल कैलकुलेशन भी आप कर लें, डेरिवेशन अगर है तो page thirty seven unit number eight में मिल जाएगी। इंट्रॉपी की डेफिनेशन आएगी या इसके रिगार्डिंग न्यूमेरिकल्स कम आते हैं। Next is, uh, give the all statements of second law of thermodynamics. Kelvin है, क्लॉशियस है, ये सारी डेफिनेशंस आपको करनी होंगी। Next is physical significance of A and G, Gibbs energy, इनकी आपको फिजिकल सिग्निफिकेंस है, uh, छोटा सा क्वेश्चन है। नेक्स्ट is actually ये नेगेटिव वैल्यू ऑफ जी का सिग्निफिकेंस है। थर्ड लॉ क्या होता है वो भी इंपॉर्टेंट है, देख लीजिए एक बार। इसके बाद चलते हैं next. Next is Clausius Clapeyron equation, very very important, करके जाइएगा। कई बार ऐसा होता है एक साल में आता है, एक साल में नहीं आता है, अगले साल में फिर से आता है, ऐसे आ, इसकी रेपिटेशन होती है। यूनिट नाइन पेज नंबर सिक्सटी वन पे है।
Next is how does chemical potential depend upon temperature and pressure. यहाँ पे डिपेंड लिखना भूल गई। एक डेरिवेशन है जिसमें D G is equals to ये जनरल इक्वेशन है, इसमें डेरिवेशन पार्शियल डेरिवेशन किया गया है एट कांस्टेंट प्रेशर। तो ये डेफिनेशंस यूज करी गई हैं जिसके बाद इसको यहाँ पे डिफ्रेंशिएट किया गया है। तीनों वैल्यूज, एक कांस्टेंट, दो कांस्टेंट रख के तीसरे के साथ इसको डिफ्रेंशिएट किया गया है। तो इस तरह से आपको नेगेटिव वैल्यू में एक डेरिवेशन मिलेगी। तो ये एक बार कर लीजिएगा। उसके बाद है next is Stark Einstein law, important है। What are the reasons for high photochemical dissociation. I think ये क्वेश्चन किसी भी वीडियो में मैंने अभी तक नहीं डाला है, एक बार ये भी कर, ये भी कर लीजिएगा। फोटोसेंसिटाइजेशन क्या होता है, कैमीलुमिनेसेंस क्या होता है, definition, Bragg arc method unit 220 और पेज 21 पे मिल जाएगा। अल्ट्राफिल्ट्रेशन ये भी इंपॉर्टेंट है, ये मेथड है। नेक्स्ट इज इलेक्ट्रोऑस्मोसिस क्या होता है, इलेक्ट्रोफोरेसिस क्या होता है, very important. Langmuir adsorption isotherm, और इसके बाद जीरो ऑर्डर रिएक्शन का एक एग्जाम्पल, और इसके बाद है नेक्स्ट ब्रैग्स लॉ क्या होता है, डेफिनेशन, और what factors affected the magnitude of surface tension, और smectic and nematic, nematic liquid crystal, इसका डायग्राम भी कर लीजिएगा। और लिंडेस मेथड ये भी इम्पॉर्टेंट है। और यूनिट्स, जो फर्स्ट यूनिट है आई थिंक आपकी, उसमें यूनिट्स फर्स्ट क्वेश्चन आपका यही होता है कि यूनिट बताएँ, दैट इज टेबल 1.1, 1.2, 1.3 यूनिट नंबर 1 में मिल जाएगा आपको। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। लेकिन वो तीनों टेबल अच्छे से करके जाइए। तीनों टेबल में से ज़्यादातर इंपॉर्टेंट हो सकता है वर्क एनर्जी, इनकी यूनिट सेम होती है, force and gas constant. Unit 2 page number 19 में आपको मिल जाएगा। ये सारी चीज़ें करके जाइएगा, आई सजेस्ट आप पूरा टेबल करके जाइए। Kinetic theory of gases very important. I think this is all for today. और मैंने जैसे कि पहले भी बताया था कि वीडियो, ये आज की वीडियो ही सफिशिएंट नहीं है, इसके अलावा जो आपकी पिछली वीडियोस मैंने डाली हैं, चाहे वो पिछले साल की है, कुछ महीने पहले की है, सारी इक्वल इंपॉर्टेंट है। प्लीज़ वो भी एक बार कंसीडर कर लीजिएगा। और जल्दी से जल्दी इन वीडियो को देखने के बाद इसको लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, और keep in touch with KAUR CLASSES। Thank you.